How to fix camera not working after update problem in any Samsung M series. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों कभी कभार क्या हो जाता है, मोबाइल अपडेट करने के बाद कैमरा जो है यहाँ पे काम करना बंद हो जाते हैं। तो अगर आपको भी ऐसा कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी इश्यू हो रहा है, अगर आपके जो कैमरा है वो भी काम नहीं कर रहे आफ्टर अपडेट, तो आप दोस्तों इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए। मैं आपको शो करके बताऊंगा दोस्तों कैसे आप इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं, क्या-क्या सॉल्यूशन आप यहाँ पे कर सकते हैं। ठीक है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे ऑलरेडी आपने अपडेट कर दिया है, उसके बाद कैमरा काम नहीं कर रहा है। तो अपडेट यहाँ पे दोस्तों एक ऐसा सॉल्यूशन होता है जिसके थ्रू प्रॉब्लम फिक्स्ड किया जा सकते है। लेकिन अपडेट के बाद प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको क्या करना चाहिए ये आपको इस वीडियो पे जानने को मिल जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक जरूर से कर देना। और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, अगर कैमरा जो है काम नहीं करे, ठीक है, अपडेट करने के बाद में, तो सेटिंग पर जाए। सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों आपको स्क्रॉल डाउन करना है, ऐप्स सेलेक्ट करना है और थोड़ा सा नीचे में आके आपको कैमरा ऑप्शन ओपन कर लेना है। ठीक है, कैमरा ओपन करना है और उसके बाद आपको स्टोरेज ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो स्टोरेज पर जाए, स्टोरेज पर जाने के बाद क्लियर डेटा पर क्लिक करना है, ओके कर देना है। तो डेटा क्लियर करने के बाद आपको जाना होगा नेक्स्ट पे, यहाँ पे परमिशन। तो सारे परमिशन आपका अलाउ होना चाहिए। जैसे आप सारे परमिशंस अलाउ करोगे, मोबाइल को रिस्टार्ट करें, एक बार चेक करके देखिए, सॉल्व हो चुका होगा आपका प्रॉब्लम। ठीक है, तो इस तरीके से आप अपने प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है तो जनरल मैनेजमेंट पे जाए, स्क्रॉल डाउन करें, रीसेट ऑप्शन पर सेलेक्ट करें और रीसेट ऑल सेटिंग पर क्लिक करके रीसेट सेटिंग पर क्लिक कीजिए और मोबाइल पासवर्ड भर दीजिए। उसके बाद कंप्लीट सेटिंग रीसेट हो जाएगा। तो अभी आप एक बार दोबारा से चेक करके देखिए, आपका कैमरा काम कर जाएगा। ठीक है, तो इतना सॉल्यूशन करने के बाद दोस्तों अगर प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर फिर भी आपको प्रॉब्लम आ रहा है तो आप दोस्तों यहाँ पे तो आप दोस्तों प्ले स्टोर में जा सकते हैं। प्ले स्टोर में जाके दोस्तों आप कोई भी कैमरा एप्लीकेशन इंस्टॉल करके आप देखिए। ठीक है, कोई भी कैमरा ऐप आप इंस्टॉल करके यूज़ करके देखिए अपने मोबाइल पे, तो आप उस कैमरा ऐप के थ्रू अपने कैमरा को चलाइए। ठीक है, इससे दोस्तों आपका काम बन जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप यहाँ पे प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। By any chance camera app पे भी कैमरा काम नहीं कर रहा है तो आपको मोबाइल सेटिंग पर जाना है और यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए आ, क्या करना है, जनरल मैनेजमेंट पे क्लिक करना है, रीसेट ऑप्शन पे क्लिक करना है, फैक्ट्री डेटा रीसेट पर जाके आपको मोबाइल फैक्ट्री डेटा रीसेट करना होगा। रीसेट पर क्लिक करें, मोबाइल पासवर्ड देके फैक्ट्री डेटा रीसेट कर लीजिए। जैसे आप फैक्ट्री डेटा रीसेट कर लोगे दोस्तों आपका प्रॉब्लम फिक्स्ड हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से दोस्तों आप प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे कैमरा आफ्टर अपडेट काम नहीं करते तो आप ये सारे सॉल्यूशन कर सकते। अगर कैमरा ऐप काम कर जाते तो कुछ दिन उस थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के थ्रू आपने कैमरा को यूज़ करें, जब नेक्स्ट अपडेट आ जाएगा तो नेक्स्ट अपडेट पे सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना, सॉल्व हो जाएगा प्रॉब्लम। ठीक है, तो इस तरीके से फिक्स कर सकते हैं अपना कैमरा प्रॉब्लम को। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.